आज हम ये अमेज़ॉन प्रोजेक्ट डेवलप करने वाले हैं स्क्रैच से। कैसे, चलो देखते हैं। तो सबसे पहले हम बिल्ड करेंगे हमारा कैटेगरी सेक्शन। कैटेगरी सेक्शन जो हमारा लेफ्ट में बना हुआ है, इसमें हमने तीन चीज़ें लगाई हैं, एक डिस्क्रिप्शन, एक नेम और एक इमेज। तो अब हम चलते हैं Power BI में और उसके लिए डेटा को इंपोर्ट करते हैं जिस डेटा में ये सारी चीज़ें पड़ी हैं, ताकि उस डेटा से हम ये सारा डेटा निकाल सकें। हम गेट डेटा पे जाके अपनी CSV फाइल चूज़ कर लेंगे सिस्टम से। ये फाइल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये है हमारा डेटा। इसमें अगर आप लास्ट में देखोगे तो हमें मिलेगी कैटेगरी, तो यही कैटेगरी हम यूज़ करेंगे और आपको इमेज भी मिलेगी जिस जो पड़ी इस लार्ज वाले कॉलम में। तो चलो हम इसको लोड कर लेते हैं। तो अभी ये थोड़ा सा टाइम लेगी लोड होने में, तो ये जब लोड हो जाएगी पूरी, उसके बाद आपको ये राइट साइड पे दिखाई देगी। हम देख सकते हैं अमेज़ॉन फैशन वाई टी करके ये शो रही, बट इसमें अभी मेरा डेटा सही नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, डेटा को क्लीन करेंगे और जो जो चीज़ें हमें चाहिए उस डेटा से एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो जब मैंने ट्रांसफॉर्म डेटा में गया और मैं, मैंने देखा इस डेटा को, हमारा डेटा कुछ ऐसा दिखता है, बट आप यहाँ पे देखोगे कुछ एरर है डेटा में, कुछ चीज़ें हमें निकालनी पड़ेंगी। जैसे कि ये इमेज, यहाँ पे इमेज एक कॉलम में कई सारी इमेजेस पड़ी हैं, तीन या चार या पाँच। तो हम इसमें से इमेज निकालेंगे, सिर्फ एक, एक यूआरएल निकालेंगे इसमें से, और इसके लिए हम स्प्लिट कर देंगे इस सैम्पल से। तो ये हमारा स्प्लिट हो जाएगा कॉलम। जब स्प्लिट हो जाएगा तो हमें मिल जाएंगे दो या तीन कॉलम। तो अभी स्प्लिट होने के बाद जो मुझे फर्स्ट चाहिए एक इमेज, पहली वाली जो सबसे स्टार्ट में आ रही, वो मेरे को मिल गई है। तो अब इसके बाद हम चलते हैं कैटेगरी पे। हम कैटेगरी को अपने हिसाब से बना लेते हैं। इसमें आप देख रहे हो स्पेसेस नहीं है एक भी, तो मुझे क्या करना है, इसमें स्पेस चाहिए बिटवीन टेक्स्ट। अगर आपने यहाँ पे देखा है हमारा जो dashboard है उस पर, तो मुझे स्पेस ऐड करने के लिए हम फिर से स्प्लिट करेंगे लोअर टू अपर केस। तो अब देखो आप ये स्प्लिट हो गई और नल को हम रिप्लेस करेंगे ब्लैंक से। जितने भी नल हैं उनको हम ब्लैंक से रिप्लेस करेंगे दोनों कॉलम में, कैटेगरी और कैटेगरी वन और टू, टू और थ्री में। इसके बाद तो नल को हम इसलिए रिप्लेस करेंगे, अगर नल होगा तो हमारा जो हम कॉलम अभी ऐड करेंगे उसमें नल मिल जाएगा। तो कॉलम एक हम ऐड करते हैं न्यू कैटेगरी जो हम बना रहे हैं उसमें। तो अब हम इन तीनों को जोड़ देंगे आपस में।
इसके बाद जो आपको कॉलम मिलेगा उसमें आपको मिलेंगे स्पेसेस, और वो कैटेगरी कॉलम हम यूज़ करेंगे हमारे स्लाइसर में, तो वो कॉलम यूज़फुल होगा। तो अभी मैं स्पेसेस ऐड कर रहा हूँ बीच में, तो यहाँ पे एक एंड मिस है, तो एंड को जैसे हम ऐड करेंगे हमारा कॉलम हो जाएगा फिक्स। तो अब हमें कैटेगरी कॉलम मिल गया है। तो अब हम इसमें से रिमूव करेंगे कुछ अननेसेसरी कॉलम्स जो हमें नहीं चाहिए। तो हम सेलेक्ट कर लेते हैं उन कॉलम्स को जो हमें नहीं चाहिए, और जो पुराने कैटेगरी का कॉलम थे वो भी हमें नहीं चाहिए। और एक और कॉलम होगा जो इमेज वाला होगा, जो इमेज टू का है, ये भी मुझे नहीं चाहिए। आप रख सकते हो अगर आपको इमेजेस चाहिए तो। तो मैंने ये कॉलम्स रिमूव कर दिए। आई थिंक अब हमारा काम हो गया है। अब हम इसको कर देते हैं क्लोज एंड अप्लाई। तो क्लोज एंड अप्लाई होने के बाद ये थोड़ी देर लोड होगा और डेटा जो है वो रिफ्रेश होगा। जो हमने चेंजेस करे हैं वो हमारे चेंजेस अप्लाई होंगे। तो हमारा डेटा क्लीन हो चुका है। आप देख सकते हो जो अननेसेसरी कॉलम थे वो रिमूव हो चुके हैं। तो कॉलम रिमूव होने के बाद ये जो अगर आप देख रहे हो स्लाइसर मैंने यूज़ किया है ये वाला, तो मैं इस स्लाइसर को सिलेक्ट करता हूँ। इस स्लाइसर को सिलेक्ट करने के बाद हम इसमें ड्रैग करेंगे कैटेगरी। जैसे कि जैसे ही हम कैटेगरी ड्रैग करेंगे हमें यहाँ पे हमारी वैल्यूज़ दिखेंगी। तो अभी मुझे ब्लैंक नहीं चाहिए, तो मैं ब्लैंक रिमूव करना चाहता हूँ जितने भी कैटेगरी ब्लैंक हैं इसमें। तो इमेज पे जाके मैं ब्लैक ब्लैंक को अनचेक कर दूंगा तो ये मेरी ब्लैंक फ़िल्टर हो जाएगी। आप अपने केस में रख सकते हो, बट मुझे भी ब्लैंक नहीं चाहिए, मैंने ब्लैंक हटा दिया है। तो ये फिर से चेंज अप्लाई होंगे, थोड़ा सा लोड होगा, उसके बाद हमें हमारा रिज़ल्ट मिल जाएगा और जितनी भी ब्लैंक वैल्यू होंगी इमेज में वो सारी रिमूव हो जाएंगी। अभी हमें मिल गया है। तो अब हम मैं देख सकते हैं कि हमें कैटेगरी का नेम मिल रहा है विद स्पेस। तो अब इसके हम लेबल ऑन करते हैं। लेबल ऑन करने के बाद हम इसमें चूज़ करेंगे प्रोडक्ट नेम। प्रोडक्ट नेम हमने इसलिए चूज़ किया, डिस्क्रिप्शन थी हमारे पास, डिस्क्रिप्शन में कुछ वैल्यूज़ ब्लैंक आ रही थी जो कि मुझे अच्छी नहीं लगती कैटेगरी में, इसलिए मैंने प्रोडक्ट नेम यूज़ करा। इसके लिए आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डेटा देखोगे इसमें बहुत सी इंफॉर्मेशन है, आप उसको भी ऐड कर सकते हो। तो अभी हम प्रोडक्ट नेम हमने चूज़ कर लिया। उसके बाद हम चलेंगे इमेज पे। तो इमेज ऐड करने के लिए एक इमेज का ऑप्शन होगा इस स्लाइसर में, हम उस इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे जो हमें चाहिए, लार्ज वाली, जो लार्ज वन करके थी। उसके बाद हम इसका जो इमेज फिट टाइप है चेंज करेंगे, नॉर्मल कर देंगे। उसके बाद हम इसको कर देंगे लेफ़्ट में। अभी मेरा स्लाइसर थोड़ा सा ठीक हो गया है और लेआउट में चल के इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको दे देंगे कॉलम को वन और रो को कर देंगे एट। तो मेरा मुझे स्लाइसर जैसा चाहिए था, आपको दिख रहा है कितनी जल्दी हो गया, कितनी आसानी से हो गया। तो आ, अब हम इसको सेट कर देते हैं लेफ़्ट में जहाँ पे ये रखा है। तो अभी इसमें कुछ और चीज़ें दिख रही हैं जो मुझे मुझे चेंज करनी पड़ेंगी, जो मुझे नहीं चाहिए थी। तो उससे पहले हम इसमें कुछ सेटिंग चेंज करते हैं जो जो हमें अप्लाई करनी है। लाइक एक बॉर्डर सारा था, आपने देखा होगा, लेफ़्ट में दिखा है आपको ऑरेंज कलर का, वो बॉर्डर ऐड करते हैं। और हम क्या करते हैं, होवर इफेक्ट चेंज करते हैं और प्रेस इफेक्ट चेंज करते हैं। ये सब चीज़ें करते हैं आ, अपने अकॉर्डिंग, अपने थीम के अकॉर्डिंग, जो हमने अमेज़ोन की थीम देने का ट्राई करा उस थीम के अकॉर्डिंग इस स्लाइसर को थोड़ा सा डिज़ाइन करते हैं। तो हमने फिल कलर कर दिया वाइट, जब वो सिलेक्टेड हो, बिकॉज जब सिलेक्टेड होगा ब्लैक होगा, वो मुझे सही नहीं लग रहा है, तो सिलेक्टेड पे बॉर्डर्स भी ऑन रहेंगी इसकी। तो ये सिलेक्टेड कंडीशन पे क्या रहेगा, वाइट। तो मैं चाहता हूँ जब ये सेलेक्ट हो कोई भी एक, उसका कलर रहे वाइट, चेंज ना हो, और बॉर्डर कलर रहे ऑरेंज। वैल्यू का चेंज करने के लिए हम वैल्यू वाले सेक्शन में जाएंगे, सेलेक्टेड वाली स्टेट चेंज कर देंगे, टेक्स्ट को कर देंगे ब्लैंक और उसका फॉन्ट भी चेंज कर देंगे, कर देंगे थोड़ा सा बोल्ड, और फॉन्ट टाइप चेंज भी कर देंगे, जो मुझे चाहिए वो कर देंगे। और फिर लेबल का भी सेम कलर चेंज कर देंगे ब्लैक। तो अभी मेरी कैटेगरी सेक्शन लगभग लगभग तैयार हो गया है। तो आप ऐसे कैटेगरी सेक्शन बना सकते हो और ये इस तरीके से भी आप इस स्लाइसर को यूज़ कर सकते हो। तो मैंने एक स्टेट्स के साथ भी खेला, थोड़ा सा प्रेस वाली स्टेट के साथ खेला और जो सेलेक्टेड स्टेट के साथ खेला। तो ये छोटे छोटे से चेंजेस अगर इसमें स्लाइसर में करें तो देखो अब स्लाइसर थोड़ा सा अट्रैक्टिव बन गया। आप ये जो इफेक्ट आ रहा है ऑरेंज वाला, इसको वाइट भी रख सकते हो। वाइट रखोगे तो और अच्छा लगेगा, जो बॉर्डर्स इमेज के आसपास दिख रही हैं वो नहीं देखेंगी। तो अब हम इसको बनाते हैं नेव बार या फिर जो टॉप बार है उसको बनाते हैं। उसको बनाने के लिए एक शेप लेते हैं, शेप को ऊपर टॉप पे रखते हैं, पूरा पूरा फिल कर देना है। उसके बाद हम इसका कलर ऑन करते हैं, कलर रखेंगे इसका वाइट। तो अभी हमें ये दिख नहीं रहा है बिकॉज हमारा बैकग्राउंड कलर नहीं है, तो हम इसमें डालेंगे बैकग्राउंड कलर जो मैंने हल्का सा ग्रे रखा है, उसको कॉपी करके पेस्ट कर देंगे इस पर,
तो हमारा बैकग्राउंड कलर मिल जाएगा।
हमें तो जब अब ये विजिबल हो रहा है मेरा टॉप बार, अगर आप देख सकते हो, तो शेडोज़ ऑन कर देंगे। तो शेडो भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जब भी आप डिज़ाइनिंग करते हो, ज़्यादा हार्ड शेडो कभी भी ना रखना, बहुत बेकार लगेगी, बहुत ख़राब लगेगी शेडो। तो अभी मैंने इसका भी बैकग्राउंड ऑफ कर दिया है जो स्लाइसर का था। तो अब हम चलते हैं शेडो अपने हिसाब से सेट करते हैं जो मुझे अच्छी लगती है, और आप सेम वैल्यू रख सकते हो या फिर आप हार्ड ज़्यादा रख सकते हो, कम ज़्यादा रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग जो आपको चाहिए। तो अभी मैं शेडो को थोड़ा ठीक कर रहा हूँ आगे पीछे करके, जो मुझे चाहिए वो मिल जाएगी तो बढ़िया है। मैं ज़्यादा हार्ड नहीं यूज़ करता हूँ कभी भी, हल्की सी बस थोड़ा सा शेड देने का ट्राई करता हूँ, थोड़ा सा बैकग्राउंड से सेपरेट करने का ट्राई करता हूँ। तो फिर इसके बाद हम लोगो सेलेक्ट कर देंगे जो हमने डाउनलोड किया है गूगल से, वो लोगो लगा देंगे लेफ़्ट हैंड पे। तो लोगो का साइज़ I think मैंने परफेक्ट रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा भी रख सकते हो। और फिर हमें लोगो लगाने के बाद हम ऐड कर लेते हैं तीन और पेज जो हमें चाहिए। एक प्रोडक्ट का है, एक है प्रोडक्ट व्यू का। तो ये पेज मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाए, ये वो पेज है बिकॉज हम नेविगेशन वाले बटन्स बनाने वाले हैं, इसलिए मैंने ये तीन पेज ऐड कर लिए। और बटन्स कैसे बनाएंगे, जब मैं ऊपर बटन वाले ऑप्शन पे जाऊंगा तो यहाँ पे मुझे नज़र आएगा नेविगेटर, यहाँ से मैं पेज नेविगेशन यूज़ करूँगा तो मुझे ऑटोमेटिक ये बटन्स मिल जाएंगे और इसके नेम भी ऑटोमेटिक सेट हो जाएंगे। जब अगर जब जब अगर मैं पेज का नेम चेंज कर दूंगा वो खुद ब खुद ले लेगा। तो अब हम इसको भी अपने हिसाब से थोड़ा सा थीम से मैच करते हैं इस बटन को। जैसे मैंने बटन्स यूज़ किए, मैं इसकी थीम भी सेम रखूँगा। तो आप देखो मैं कैसे थीम से मैच कर रहा हूँ चीज़ों को, जिससे कि मेरे एलिमेंट्स और ज़्यादा ब्यूटीफुल, ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे अट्रैक्टिव लगे। तो अभी तो बटन्स अगर आप देखोगे, मैंने बटन में भी एक आइकन यूज़ किया है चेक वाला, बिकॉज़ वो थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। अगर आप अमेज़ोन की वेबसाइट पे जाओगे तो आपको थोड़ा थोड़ा ये ये चीज़ें नज़र आएंगी। तो अभी मैंने चेक वाला बटन लगा दिया है और थोड़ा सा आगे इस पर, इसलिए मैंने लेफ़्ट में किया था उसको अलाइनमेंट, ताकि वो आइकन की मेरे को जगह मिले। तो इसके बाद ये मेरा लगभग तैयार हो गया है। तो हम मैंने तीनों तीनों पे यही आइकन सेम यूज़ किया है, बट वो जिस जिस पेज पे जाएगा वहाँ वहाँ पे। तो अभी मैंने बॉर्डर्स मैच कर दिए ऑरेंज ऑरेंज, अगर आप देख सकते हो बॉर्डर्स मैंने ऑरेंज रख दिए। तो अब हम लाते हैं सर्च बार। सर्च बार के लिए मैंने कस्टम विजुअल निकाला है। अगर आप Power BI आपका लॉगिन है तो अच्छी बात है, आपको ये कस्टम विजुअल मिल जाएगा। अगर आप इस पर भी वीडियो चाहते हो कि कैसे लॉगिन करें Power BI को, तो उस पर भी वीडियो बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी मैं पैडिंग इसकी बढ़ाता हूँ और मैं इस सर्च बार को ऊपर रख दूँगा। आप अगर ज़्यादा कंफ्यूज हो इस चीज़ को लेके, सर्च बार को लेके, आप इसको मत यूज़ करो। तो इस सर्च बार में मैंने कैटेगरी डाली है, जब जब मैं इस किसी भी कैटेगरी को सर्च करूँगा वो कैटेगरी ही फ़िल्टर होगी और इस पेज पे शो होगी। इसलिए मैंने ये लगाया है क्योंकि कैटेगरी है बहुत ज़्यादा, कोई भी बंदा इतनी ज़्यादा नहीं देख सकता एक बार में, इसलिए मैंने सर्च बार का यूज़ करा है। आप स्लाइसर का यूज़ भी कर सकते हो, स्लाइसर के थ्रू कैटेगरी को फ़िल्टर कर सकते हो। तो अभी ये सर्च बार लगा दिया है मैंने। इसके बाद हम चलते हैं बटन्स पे। तो अभी मेरे इन तीन दो पेजेस पे बटन मिस हैं, तो मैं क्या करता हूँ, मेरा ऑलरेडी मैंने ये टॉप बार बना लिया है, मैं इसको कॉपी करता हूँ और सिंपली उन दो पेज पे भी पेस्ट कर देता हूँ ले जाके। तो ये मेरा इतना काम खुद ब खुद आसानी से हो जाएगा। मेरे तीनों पेज पे मेरा टॉप बार तैयार होके लग गया है। तो अब बस ये है मेरे को आइकन्स लगाने इन तीनों पे। तो आइकन सेलेक्ट करके मैं लगा देता हूँ इन तीनों पे एक एक करके। साइज़ अपने अकॉर्डिंग रख लेता हूँ थोड़ा सा छोटा सा। तो ये ये आप नोटिस करो कि इतनी छोटी छोटी सी चीज़ें यूज़ करके मैं कितना अट्रैक्टिव बनाने का ट्राई कर रहा हूँ इस डैशबोर्ड को। आप अपने डैशबोर्ड भी ऐसे अट्रैक्टिव बना सकते हो, अपने बटन्स भी बना सकते हो। बटन्स यूज़ करते हैं ना हम लोग, तो बटन्स बटन्स में भी आप कई तरह के आइकन्स लगा सकते हो, अपनी थीम के अकॉर्डिंग कोई भी आइकन्स ले सकते हो। तो ये बेसिकली आप इससे आइडिया ले सकते हो, आपको आइडिया भी मिल सकता है कि आप कैसे कैसे कर सकते हो। तो अभी हमारा टॉप बार लेफ्ट बार तैयार हो गया है। अब हम क्या करते हैं, इसको एक बार टेस्ट करते हैं। इसके बाद हमें क्या चाहिए अभी, सेल्स वाला, यूनिट्स वाला, ये स्लाइसर, ये भी स्लाइसर है मैंने जो यूज़ किया, लेकिन आप इसका आइकन नोटिस कर रहे हैं चेक वाला, वो ऑन ऑफ हो रहा है। तो ये बहुत थोड़ा सा ट्रिकी है ये चीज़, ये आ, ये ट्रिक छोटा सा है, स्मॉल सा बस, बट थोड़ा सा ट्रिकी है यूज़ करने में। और ये बेसिकली ये भी आपको आइडिया देने के लिए कि आप इस चीज़ को कैसे अचीव कर सकते हैं। ये तो Power BI में है भी नहीं ये वाला बटन इस तरीके से, तो आप इसको कैसे तैयार कर सकते हो। तो अभी मैंने एक सेल्स ऑप्शन वाला पहले तैयार कर लिया ये टेबल, because हम सेल्स और यूनिट यूनिट को हैंडल करने वाले इससे। अगर मेरे को यूनिट्स चाहिए, जब मैं यूनिट सेलेक्ट करूँ तो मुझे पर्टिकुलर क्वांटिटी में कितने क्वांटिटी में बिके मेरे प्रोडक्ट, कितने यूनिट्स बिके मतलब। और अगर मैं सेल्स सेलेक्ट करूँ तो उसकी अमाउंट है कितनी अमाउंट में बिके। तो बेसिकली मैं इससे ये हैंडल करने वाला हूँ। तो उसके लिए मैंने सोर्स है मेरे पे ये सेल्स वाला, तो मैं इसको लोड करता हूँ अपने Power BI में, तब मेरे को उसका डेटा दिखेगा। अभी ये डेटा लोड हो रहा है धीरे धीरे। ये डेटा लोड होने के बाद हम डेटा को देखेंगे कि जो डेटा हमें चाहिए वो मिला या नहीं मिला। वो कहाँ से हम एक तो इधर से भी देख सकते हैं, हमारा जो टेबल व्यू ऑप्शन होता है ट्रांसफॉर्म डेटा में अगर आप नहीं जाना चाहते हो तो आप टेबल व्यू से यहाँ से भी देख सकते हो आपका डेटा। तो अभी मेरा ये एक प्रॉब्लम ऊपर दिख रही है आपको, column one, column three, column seven, ये करके इसको फिक्स करते हैं। चलो हम हम कैसे इसको फिक्स करते हैं, ट्रांसफॉर्म डेटा में चलते हैं और ट्रांसफॉर्म डेटा में एक ऑप्शन होगा use first row as a header. उस ऑप्शन पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको डेटा आपका फिक्स हो गया। अब हम इसको क्लोज एंड अप्लाई करते हैं तो ये फिर से थोड़े से चेंजेस अप्लाई होंगे, थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद ये वाली ये वाली प्रॉब्लम हमारी फिक्स हो जाएगी Power BI में। तो ये वाली प्रॉब्लम आती है जब जब आप नया सोर्स लेते हो तब तक। तो अभी हमारा ऑल सेट हो गया सेल्स वाला पूरा टेबल आ गया है। तो अब हम इसमें से सेल्स का डेटा निकाल सकते हो। हमें इसमें स्टेटस भी मिलना है। तो हम सबसे पहले चलो स्टेटस ही डाल लेते हैं। मैं सोच रहा हूँ तो स्लाइसर अभी मैंने नॉर्मल वाला जो पहले Power bi में स्लाइसर आता था उसको चूज़ किया है, उसमें ड्रैग कर देंगे स्टेटस वाला कॉलम। तो अभी हमारे इसमें स्टेटस मिल गए हमें। और अभी मैं इसमें से ब्लैंक सोच रहा हूँ रिमूव कर दूँ। ब्लैंक मुझे नहीं चाहिए कोई स्टेटस। तो इसमें चेंजेस में ये वाले सेम शेडो रखनी है मुझे, तो शेडो के लिए मैंने फॉर्मेट पेंटर्स पे क्लिक करके एक बार क्लिक करा तो मुझे शेडो इस पर हल्की सी अप्लाई हो गई होगी। तो ऐसे आप चेंजेस अप्लाई कर सकते हो। तो अभी मैंने इसका कलर वलर वाइट रख दिया और बॉर्डर्स को कर दिया थोड़ा सा राउंड, थोड़े थोड़े से राउंड रखे मैंने, ज़्यादा नहीं रखा इसमें। तो अभी सेलेक्ट ऑल भी ओपन कर दे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं एक ही बार में एक ही को सेलेक्ट कर रहा हूँ, कभी मैं सेलेक्ट सबको भी सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो अभी हमारे पास एक और इशू है कि हमारे पास एक क्वांटिटी सिर्फ इस सोर्स में सेल्स वाले में प्राइस का अमाउंट नहीं है। तो अमाउंट लाने के लिए हम ट्रांसफॉर्म डेटा में चल के इसके जो प्राइस होंगे इन प्रोडक्ट के वो प्राइस उठा लेंगे। तो हमें और बट उसको उठाने के लिए ये हमारा जो आईडी है ना ये सेम है, हम इसके थ्रू उठा सकते हैं अमेज़ॉन फैशन से इसका प्राइस। तो चलो ज्वाइन मारते हैं मर्ज क्वारी पे चल के इस वाली आईडी पे। जब हम इस आईडी पे ज्वाइन मारेंगे हमें यहाँ पे ये मिलेगा, फिर हम यहाँ पे ले आएंगे सेल्स प्राइस, तो हमें इसका प्राइस मिल जाएगा जिस जिस प्रोडक्ट का जो जो प्राइस होगा। तो अभी हमें प्राइस मिल गया है। तो ये है अमाउंट, एक प्रोडक्ट जो सा भी प्रोडक्ट है उसकी अमाउंट कितनी है ये उस आईडी के थ्रू आ गई है। तो हम इसको क्लोज एंड अप्लाई करते हैं, फिर सारे चेंजेस अप्लाई हो जाएंगे। थोड़ा सा लोड होने के बाद, तो लोड होने के बाद हमें डेटा I think अब हमारा काम हो गया होगा, हमें अमाउंट मिल गई। लेकिन अभी भी इसमें प्रॉब्लम है। अगर आप देखोगे तो अगर मेरे पांच प्रोडक्ट बिके तो मेरे पांच प्रोडक्ट की अमाउंट होना, होना चाहिए, मतलब मल्टीप्लाई होना चाहिए, एक एक अमाउंट मल्टीप्लाई होना चाहिए पांच प्रोडक्ट से, तो वो मेरी टोटल अमाउंट होगी ना। मैं एक अमाउंट तो दिखा नहीं सकता, तो मैंने उसको मल्टीप्लाई कर दिया क्वांटिटी से जो मेरी अमाउंट आ रही है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे जाके एक सेलेक्ट करूँ टू वाला, टू क्वांटिटी, तो अब देखोगे आप कि ये दो से मल्टीप्लाई हो गया हमारा अमाउंट, इसलिए हमें इतना मिला। तो ये हमारी टोटल अमाउंट बन गई है एक की। तो अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं इस वाली अमाउंट को जो टोटल वाली अमाउंट मिली है यहाँ पे। तो हम सबसे पहले अब दो मेजर बना लेते हैं इनको सम करने के लिए, सेल अमाउंट को और यूनिट्स को, जिनको हम आगे जाके यूज़ कर पाएंगे हमारे मेजर्स में जो जो मेजर्स हैं, तो बेसिकली ये बेस मेजर हम इनको ऐसा बेस मेजर कंसिडर कर लेते हैं। एक तो सेल अमाउंट वाला बनाते हैं, एक सेल यूनिट वाला बनाते हैं, दो बनाते हैं अभी, और फिर हम इनको ऊपर आगे यूज़ कर सकते हैं। तो नेम मैंने ये रख दिया, आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हो। तो अब हम क्या करते हैं, आ, अब हम क्या करते हैं, हमें चाहिए ये, जब मैं आ, सेल चूज़ करूँ सेल वाला मिले, यूनिट्स चूज़ करूँ यूनिट्स वाला मिले, ये वाला काम करना था ना हमें। तो इसके लिए भी मैं एक मेजर बनाता हूँ जहाँ मैं इनको फ़िल्टर करूँगा। फ़िल्टर करने के लिए मैं एक वेरिएबल बनाऊँगा जिसका नाम दे दूँगा ये, और उसमें एक सेलेक्टेड वैल्यू यूज़ करूँगा, और फिर मैं सेलेक्ट करूँगा टेबल टाइप, टाइप मतलब एक या दो। तो मैं अगर यहाँ पे कहूँगा सर इफ़ मेरा सेलेक्टेड एक है या दो है, एक मतलब सेल, दो मतलब यूनिट्स। मैं कहूँगा कि सेलेक्टेड अगर मेरा एक है तो मुझे दे दो सेल, सेल मतलब टोटल अमाउंट। तो मैं यहाँ पे टोटल अमाउंट रिटर्न करूँगा, अदरवाइज़ मेरा ये दे दो मुझे यूनिट्स, एल्स में यूनिट्स चलेगा। तो ये इस पे काम करेगा। अब हम चल के हमारा जो मेजर हमने बनाया वो ड्रैग करते हैं रिपोर्ट पे और देखते हैं कि हमें क्या मिल रहा है। तो हमने इसको सेलेक्ट किया है और इसको कार्ड वाले विजुअल में चेंज करा है, और इसको देखने के लिए हम अपना स्लाइसर चूज़ करेंगे और स्लाइसर में डालेंगे इनका नेम। तो अभी हमने नेम डाला है, इसमें नेम में हमें मिला है वन या टू, जो कि गलत है क्योंकि हमें इसका नाम को टाइप करना पड़ेगा और टाइप को नेम यहाँ पे हमने गलत रख दिया है। तो अभी आप देखना ही इसलिए फिक्स हो जाएगा। फिक्स होने के बाद हमें सही मिल जाएगा, नेम में नेम, टाइप में टाइप। तो अभी मैंने जब टाइप चूज़ करा तो वो नेम चूज़ करते हैं, मैंने नेम चूज़ किया तो अभी ये छोटे छोटे से आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि कुछ प्रॉब्लम है सेटिंग में, हमें इसकी सेटिंग सही करनी पड़ेगी विजुअल्स की। आई थिंक लेआउट में जाके इसको करना पड़ेगा वन और इसको भी करना पड़ेगा वन। तो इसके बाद ये हमारा फिक्स हो जाएगा और टाइटल को कर देंगे ऑफ। तो अब अगर आप देखोगे ये हमारा अच्छे से चल रहा है, ठीक है। अब यूनिट्स और सेल हो पा रही है। अब हम इसको भी अपने थीम के अकॉर्डिंग सेट करेंगे। जो हमारी थीम चल रही है उसके अकॉर्डिंग इस बटन को सेट करेंगे और बनाएंगे। तो मैं चाहता इस बटन को सिंपली भी रख सकता था, जैसा चल रहा है ब्लैक का ब्लैक या येलो कलर कर देता वो भी अच्छा लगता।
बट मैंने छोटा सा डिटेलिंग काम किया इस पे बटन पे और इसको थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाने का ट्राई करा बिकॉज़ मेरे पास ज़्यादा कुछ नहीं था इस आ, इसमें आपको सिखाने का, आपको बताने का कि आप सीख पाओ। नॉर्मली भी मैं चीज़ें बता सकता था, बटन बता सकता था, बट मैंने थोड़ी थोड़े से की पॉइंट्स यूज़ करे, थोड़ी सी चीज़ें यूज़ करी ताकि आप और बेहतर से समझ पाओ, चीज़ों को सीख पाओ। इसलिए साथ में अगर मैं उसमें थोड़ी सी क्रिएटिविटी ऐड कर रहा हूँ तो आप आगे जाके उन चीज़ों को यूज़ कर सकते हो, क्रिएटिव चीज़ें बना सकते हो। तो अगर आप देखो बटन हमारे हिसाब से चल रहा है ठीक ऊपर वाले की तरह, लेकिन यहाँ पे आइकन का सिस्टम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। अगर मैंने अभी बताया आइकन का थोड़ा सा सिस्टम कॉम्प्लिकेटेड है। आइकन को हमने अपलोड किया है ड्राइव पे, वहाँ से उसकी लिंक हम यहाँ पे यूआरएल में शो कर रहे हैं। <clears throat> तो ये लिंक आपको मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, कोई इशू नहीं है। आप इस आइकन को एक्सेस कर लेना इसके थ्रू। इस वीडियो में देखें कि मैं कैसे इसको यहाँ अप्लाई कर रहा हूँ। तो अभी मैंने इसको यहाँ पे ड्रैग किया इस यूआरएल को, उसके बाद मैं इसको ऑफ कर दूँगा इसकी वैल्यू को। उसके बाद इसमें एक ऑप्शन है इमेज का, इमेज में जाके मैं इमेज यूआरएल चूज़ करूँगा एफएक्स में जाके, तो मुझे ये आइकन मिल जाएगा। ठीक है, मुझे ये आइकन मिल गया। अब अगर आप देखो कि हम यहाँ पे एक लॉजिक हमें यूज़ करना पड़ेगा, जिस लॉजिक की मदद से हम यूनिट और सेल्स के आइकन को हाइड एंड शो करेंगे। देखो ये लॉजिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये छोटे से थोड़े थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, लेकिन ये मैंने डिज़ाइनिंग में ऐड किया है मेजर को, तो आप इससे थोड़ा सा सीखो। तो ये सोचना पड़ती हैं चीज़ें। मैंने जब सिलेक्टेड वैल्यू यूज़ करा और मैंने टाइप यूज़ करा, सेम अगर आप देखो तो सेम सेल वाला मेथड मैंने इसमें यूज़ करा है। इफ़ मेरी सिलेक्टेड वैल्यू या इमेज सिलेक्टेड वैल्यू वन हो तो मुझे इमेज दे दो, अदरवाइज़ यहाँ पे ये रिटर्न करेगा ब्लैंक। ब्लैंक पे मेरी इमेज नहीं मिलेगी मेरे को, तो ठीक है, ये हाइड हो जाएगा। और अगर इमेज मिल जाए तो ये शो हो जाएगा। तो बेसिकली अगर आप देखोगे अभी ये ठीक चलेगा, यूनिट्स पे मतलब हाइड है, सेल्स पे जाते ही इसका शो हो गया। ठीक है, अब हमें यूनिट्स के लिए करना है इसका उल्टा। हम इस वाले विजुअल को करेंगे कॉपी एंड पेस्ट, हम इसके लिए एक और मेजर बनाएंगे और इसमें कर देंगे इसका उल्टा। उल्टा नहीं मतलब दो पास करना पड़ेगा, सिर्फ हमें दो को कंपेयर करना पड़ेगा एक की जगह। तो अब अगर सेलेक्टेड इसमें आ रहा है दो, जो सेलेक्टेड इमेज है या सेलेक्टेड वैल्यू है टाइप, तो मतलब कि यूनिट्स आ रहा है, तो यहाँ पे दे दो इमेज यूनिट्स वाली शो। तो अभी हम इमेज में इसमें हमें एफ एक्स में जाके सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही हमें ये इमेज शो होगी। अगर आप देखोगे तो अब मेरा ये बटन्स काम कर रहे हैं, एकदम धड़ाधड़ अच्छे से काम कर रहे हैं, हाइड एंड शो, ठीक है, दोनों बटन्स। अब हमें इन्हें चिपकाना पड़ेगा हमारे बटन्स पे, तो इन्हें थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा और ये इन पे क्लिक ना हो। जब अगर हम कुछ भी चूज़ कर रहे हैं, क्लिक करते हैं कई बार, तो ये क्लिक होंगे, बहुत बार ऐसी गलती होगी, ये क्लिक हो जाएंगे। तो इसके लिए हम इसको रखेंगे इसके नीचे, जो ये जो मेरे विजुअल, ये जो स्लाइसर है मेरा सेल्स यूनिट वाला, इसके नीचे रखेंगे फॉर्मेट की हेल्प से। सेंड टू बैक अगर हम इसको कर देंगे सेलेक्ट करके तो ये बैक पे चला जाएगा। अब इस पर हम क्लिक नहीं कर पाएंगे। अगर अब मेरा सेल्स और यूनिट्स पे ही क्लिक होगा और अभी हम इसको आगे जाके ग्रुप बाय भी कर देंगे ताकि ये मेरे हिले ना बटन्स, इन इन दोनों को सेलेक्ट करके ग्रुप बाय कर देंगे ताकि मेरे बटन्स हिले ना, ठीक है। अब इनमें इनके बैकग्राउंड भी ऑफ कर देंगे और थोड़ा सा नीचे ऊपर करके इन बटन्स को सेंटर ले आएंगे, क्योंकि जब तक सेंटर नहीं आएंगे अच्छे नहीं लगेंगे। अब देखो आप कितना बेहतरीन लगा है, थोड़ी सी क्रिएटिविटी। तो अगर आप हमको स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता है कि हम क्रिएटिविटी थोड़ी बहुत दिखाते रहते हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें करते रहते हैं। तो वीडियो पसंद आ रही है आप लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर एक परसेंट भी हेल्प हुई है आपको इस वीडियो से, आप थोड़ा सा प्यार दिखा सकते हो हमारी थोड़ी सी मेहनत के लिए। बाकी ये बटन बेहतरीन से चल रहा है और अब हम इसको ग्रुप बाय कर देते हैं और कंट्रोल जी, जब आप लेयर को सिलेक्ट करके कंट्रोल जी करोगे आपका ये ग्रुप बाय ऑटोमेटिक हो जाएगा, जिस जिस लेयर को आपको ग्रुप बाय करना है। तो अब हम क्या करते हैं, अभी हमें इसको विजुअल्स में भी, इसको विजुअल्स में भी वैल्यू डालनी है, विजुअलाइजेशन भी करनी है। तो अब ज़्यादा कुछ अब आपको मेजर नहीं बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, अब एक मेजर से आपका सारा काम हो जाएगा टोटल अमाउंट वाले से। यहाँ पे यूनिट सेल्स सब आ जाएगी। तो बस हमें विजुअल्स डालने हैं जो जो हमें चाहिए और थोड़ा सा उनमें कलर्स चेंजेस करने हैं, तो वो हमारे विजुअल्स सेट हो जाएंगे। तो देखो कितना आसान है सब अगर करें तो। और दोनों चार्ट मैंने ऊपर ये वाले यूज़ किए हैं चार्ट, I think ये वाले बेस्ट थे। अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ इतना सारा डेटा शो करने के लिए, इसलिए मैंने ये वाले यूज़ किए और मैंने नीचे यूज़ किया ये वाला वाटरफॉल चार्ट। तो इनके डेटा लेबल ऑन ऑफ आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हो। मैंने कलर्स रख दिए ये, आप थोड़ा सा डार्क ऑरेंज भी रख सकते हो अगर आपको पसंद है तो। कलर्स और इनकी टाइटल भी फिक्स करेंगे।
तो अगर आप अभी आगे जाके देखोगे थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें मैटर करती हैं। अगर मैं इसके टाइटल का फ़ॉन्ट चेंज जब करूँगा तो देखना कितने सही लगेंगे विजुअल्स। अभी देखो ख़राब लग रहे हैं, ज़रा भी अच्छे नहीं लग रहे हैं। और मैं जो थोड़े थोड़े से चेंजेस कर रहा हूँ, इस विजुअल्स को फिक्स कर रहा हूँ, ये खुद पे खुद क्रिएटिव थोड़े से लगने लगेंगे। तो आप फॉर्मेट पेंटर का भी यूज़ करें इस वाले ऑप्शन का, जब जब आपको कोई चेंजेस अप्लाई करने हो किसी पर्टिकुलर विजुअल में जो पूरा ऑलरेडी आप कर चुके हैं, तो आप इसका यूज़ करें, ये काम को बहुत जल्दी करता है। तो अभी हमारे ये विजुअल्स को हम थोड़ा सा अपर सेट करते हैं और इनके बैकग्राउंड बॉर्डर्स को थोड़ा सा कम राउंड करते हैं। तो मेरे ये विजुअल सेट हो गए। तो इसमें मेजर्स हमने कम बनाए थे और सही बनाए थे। आप ये ये टाइटल यूज़ कर रहा हूँ मैं, सेल्स बाय यूनिट्स, ये सब ये सब भी आप डायनेमिक बना सकते हो सेलेक्ट वैल्यू की हेल्प से। ये आपके डायनेमिक बन सकते हैं जब आप यूनिट सेट यूनिट सेलेक्ट करो तो यूनिट्स जो यहाँ पे सेल्स बाय आ रहा है और सेल सेलेक्ट करो तो सेल, वो आप खुद से ट्राई करो करने का। और अभी देखो आप टाइटल जैसे ही मैंने फिक्स करे मेरे विजुअल्स अच्छे लगने लगे। लेकिन अभी भी इसमें एक इशू आ रहा है, अगर नोटिस करने वाले लोग हों उन्होंने नोटिस कर लिया होगा क्या इशू आ रहा है। मैं समझ गया हूँ क्या इशू आ रहा है। देखो मैं यहाँ पे डालता हूँ डेट, अगर अब अगर मैं देखूँ इनको यूनिट सेल करके तो डेटा मुझे डेटा में चेंजेस नहीं नज़र आ रहा है, डेटा में चेंज होना चाहिए। तो ये चीज़ें आप खुद से पकड़ोगे, ये एक मेनली स्किल है। तो मेरे में प्रॉब्लम होगी, मैं इस रिलेशनशिप में चलेंगे, रिलेशनशिप माननी पड़ेगी हमें, जो आईडी हमारी थी जिसकी वजह से हमने उठाया था। तो इन दोनों फाइल्स को बेसिकली लिंक करना पड़ेगा आपस में, तभी ये दोनों आपस में वर्क करेंगी। तो लिंक करते हैं, रिलेशनशिप मारते हैं दोनों के एक दूसरे से, और इसके बाद हमारा डेटा फिक्स हो जाएगा। अगर मैं इसको क्लोज़ करूं और रिपोर्ट पे दोबारा से चलूं तो आप देखो हमारा डेटा हो गया फिक्स, यूनिट्स और सेल हमारा सही से चल रहा है। और हम इसका डेटा लेबल ऑन कर सकते कॉल कर देते हैं। आप देखो डेटा कम बढ़ हो रहा है, अभी भी कुछ प्रॉब्लम है क्या? अभी भी आई थिंक कुछ प्रॉब्लम है, देखते हैं। हाँ, मैंने मेजर गलत यूज़ करा है। अगर आप देखोगे टोटल अमाउंट हमारा ये मेजर नहीं है फ़िल्टर वाला, हमें यूज़ करना फ़िल्टर वाला मेजर, ये सेल्स मेजर, सॉरी मैंने आई थिंक ये भी नहीं है, फ़िल्टर करके बनाया मैंने।
फिल्टर सेल ये रहा, मैं मुझे कोई ये यूज़ करना देखना, अब आप फिक्स हो जाएगा। अगर आप देखोगे तो हमारी वैल्यूज़ अब यूनिट्स और सेल कम बढ़ हो रही हैं, ज़्यादा और कम, तो यूनिट साइज सी बात है कम होंगी और सेल होगी ज़्यादा। और यहाँ पे हम ड्रैग करते हैं अपना जो मेजर बनाया था इसको, वही वाला, और इसके कलर को करते हैं चेंज। ठीक है, हमारा ये चार्ट भी डन डन हो गए हैं। और अब हमारे रह गए हैं जो थोड़े से दो, एक मेजर मेरे को और बनाना पड़ेगा, I think दो बनाने पड़ेंगे मेरे को। ओवरऑल सेल भी दिखानी है सारी कैटेगरीज की कितनी सेल है, मतलब ओवरऑल सेल कितनी है सब मिला के टोटल सेल। तो मुझे उसके लिए ये वाला मेजर लिखना पड़ेगा। जैसे ही मैं ऑल का यूज़ करता हूँ तो कैटेगरी चली जाती है डिफ़ॉल्ट में, सारी कैटेगरी सेलेक्ट हो जाती हैं जितनी भी होती हैं। अगर मेरा फ़िल्टर काम नहीं करेगा, अगर मैं फ़िल्टर यूज़ भी कर रहा हूँ कैटेगरी का, तो वो फ़िल्टर मेरा नहीं चलेगा। बेसिकली ऑल का यूज़ इसलिए हम करते हैं। तो अब ये सेल अगर मैं कैटेगरी चेंज भी करूँगा, ये सेल यहीं पे रहेगी, आई ये चेंज नहीं होगी। अगर आप देखोगे ये चेंज, because ये ओवरऑल सबकी आ रही है। बट अगर मैं इस वाले को चूज़ करूँगा ये चेंज होगी, क्योंकि ये कैटेगरी के अकॉर्डिंग आ रही है। ठीक है, ये चेंज हो रही है। हमारा ये भी हो गया। अब हमें चाहिए seller count. Seller count basically कितने सेलर्स हैं, मतलब कितने लोग हैं जिन्होंने प्रोडक्ट्स ख़रीदे और जिन पे डिलीवर हो गए हैं, सक्सेसफुली डिलीवर हुए हैं। तो मुझे ये भी ज़रूरी था, ज़रूरी नहीं है और उन्हें ख़रीदे, रिटर्न भी कर हो सकता है उन्होंने रिटर्न कर दिया हो या फिर पेंडिंग में हो उनका प्रोडक्ट, तो मैं उनको कंसिडर नहीं कर सकता एज अ सेलर। इसलिए मैंने यहाँ पे डिलीवर भी फ़िल्टर करा, ये मेजर यूज़ करा। यहाँ से मैं कंटेंट स्ट्रिंग की हेल्प से डिलीवर वाला निकाल रहा हूँ। और मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एंड में मैं ज़ीरो को कर रहा हूँ, अगर ब्लैंक वैल्यू हो तो ज़ीरो वहाँ पे शो हो जाए। मैं ब्लैंक नहीं शो करना चाहता तो उस तरीके से ब्लैंक को हैंडल करते हैं। और मेरा यहाँ पे मैं टेक्स्ट को चेंज करता हूँ और इन बटन्स को पहले मैं एक को ही करता हूँ। आप देखो मैं फिर से फॉर्मेट पेंटर का यूज़ करूँगा। अगर आप लोग देखोगे जो मैं कह रहा हूँ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो। मैं जैसे इसको सिलेक्ट करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा, देन मेरे चेंजेस अप्लाई हो जाएंगे। तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। इसका जितना ज़्यादा यूज़ करोगे आप काम आपका काम उतने ज़्यादा जल्दी होगा। तो आप फॉर्मेट पेंटर का यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो बहुत लंबी हो रही है, आई थिंक वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है। अगर आपने यहाँ तक आ गए हो और आपको वेट है दूसरे वाले का प्रोडक्ट व्यू का, मैं वो भी बताता हूँ। और ये मैं यहाँ पे मैंने आपने देखा होगा यहाँ पे मैंने सेपरेट किया था एक लाइन की हेल्प से, तो अभी लाइन भी हम ऐड करेंगे। पहले हम इसके बैकग्राउंड वगैरह हटा देते हैं ताकि ये कोलैप्स ना करे कहीं पे। तो अब हम चलते हैं, इनके नाम चेंज करते हैं, सेल, ओवरऑल सेल, टोटल या फिर टोटल डाल देते हैं, टोटल सेल। तो नाम अपने अकॉर्डिंग आप रख सकते हो। यहाँ पे फिर हम यहाँ पे लाइंस लाइन ले लेंगे और लाइन को लाइन की हेल्प से सेपरेट कर देंगे इन चार्ट को, सॉरी इन नंबर्स को। और इनके कलर्स देखो, अभी आप डार्क हैं बहुत, नहीं सूट कर रहा है। मैं हल्का सा ग्रे लूँगा, ब्लैक ले लूँगा, वो भी नहीं अच्छे लगेंगे, ठीक है। अब अगर आप यहाँ तक वीडियो में आ गए हो तो अब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि हमें प्रोडक्ट वाला कैसे बनाना है। तो नेक्स्ट वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, तो अगर आप देख चुके हो तो मैं यहाँ पे पिन कर रहा हूँ साइड में एंड में, आप वहाँ से देख सकते हो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, हम ये वीडियो कल डालने वाले हैं, या फिर आपको स्क्रीन पे ये वीडियो दिख रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर लो और वीडियो को सेव कर लो या फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप तक वो वीडियो पहुँच सके। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।